हेलो एवरीवन, तो आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ आए हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे 2026 Strategy, ठीक है। देखिए हमारे पास 21 मंथ्स हैं और टाइम हमारे पास अच्छा खासा है, लेकिन इस टाइम को आपने सही तरीके से यूटिलाइज़ करना है, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि यार टाइम तो बहुत है मेरे पास अभी, है ना। तो ऐसे में क्या होता है, बहुत सारे लोग कैजुअल हो जाते हैं अपनी प्रिपरेशन में, तो वो गलती आपने नहीं करनी है। और स्टार्टिंग के जो 6-8 मंथ्स होंगे ये डिसाइड करेंगे कि भाई आगे आने वाला टाइम कैसे होगा। तो ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें डिस्कस करूंगा, क्योंकि देखो 26 में आपका अटैम्प्ट है तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपने अभी नहीं करनी है, लेकिन आप में से बहुत सारे एस्पिरेंट्स करते हैं वो गलतियाँ। जैसे करंट अफेयर्स के रिगार्डिंग मैं बताऊंगा कब से कब तक आपने ज़्यादा फोकस करना है। सी साइड यहाँ पे मैं बताऊंगा कि कब आप उसको टारगेट करेंगे, कितना टाइम देना है। तो ये सारी जो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो हमको you know एक अटेम्प्ट कॉस्ट कर सकती हैं, तो ये मैं डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को एंड तक देखना और एक बार कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए कि कितने टाइम से आप प्रिपरेशन कर रहे हो, और नहीं करी है तो बता दीजिए कि कब से करने वाले हो, ठीक है। तो सीधे स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग the time. देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने 5 फेजेस रखे हैं, जो जितने भी जैसे बाकी स्ट्रेटजीज होते थे तो मैं उनको 4 फेजेस में डिवाइड करता हूँ, लेकिन यहाँ पे एक एक्स्ट्रा फेज आया है, तो टोटल हमारे पास 5 फेजेस हैं। और देखो प्लान बहुत सिंपल है, प्लान यही है कि हमको प्लान यही है कि हमको स्टार्टिंग के 3 फेजेस में अपना जो सिलेबस है वो कवर करना है, ठीक है। उसके बाद ये होगा आपके लिए बोनस फेज, ठीक है। देखिए बहुत सिंपल है, फेज़ 1 में कोर सब्जेक्ट्स को हम टारगेट करेंगे, फेज़ 2 में main subjects plus R, R मतलब रिवीजन, किन चीज़ का रिवीजन करना है, कैसे करना है, ये मैं थोड़ा डिटेल में बताऊंगा। फिर फेज़ 3 है जीएस कोर के जो रिमेनिंग सब्जेक्ट्स हैं, अगेन रिवीजन। और फेज़ 4 में बताऊंगा मैं कि वहाँ पे आप क्या कर सकते हो। और फिर लास्ट में आता है हमारा फेज़ 5, जिसमें कि आपने सिर्फ प्रीलिम्स की तैयारी करनी है। ये तो सिर्फ एक ओवरव्यू है, डिटेल में ज़रा बात करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को मैं अपने बुक्स के बारे में बताना चाहूँगा, ठीक है। अभी रिसेंटली ही मैंने जीएस बुक्स लॉन्च करी हैं, तो आप देख सकते हैं टोटल 7 बुक्स हैं। पॉलिटी की है, इकोनॉमिक्स की है, history, geography, environment, science and tech और जनरल नॉलेज। अब देखो ये बुक्स आपको आपकी प्रिपरेशन में बहुत मदद करेंगी। जस्ट थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा, सिर्फ 2-3 मिनट लूँगा, ठीक है, ज़्यादा परेशान नहीं करूँगा। देखिए जो की फीचर्स हैं हमारे बुक के, देखिए सबसे पहले तो 3 जो इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं वो ये है कि यहाँ पे एन सी ई आर टीज़ को हमने इंटीग्रेट किया है। तो एन सी ई आर टीज़ में बहुत सारे एस्पिरेंट्स परेशान रहते हैं, तो यहाँ पर ये बुक उनको बहुत मदद करेगी, ठीक है। दूसरा है कि भाई डाइवर्स प्रैक्टिस अपॉर्चुनिटीज़, मतलब कि यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे क्वेश्चन डाले हैं, क्योंकि पढ़ने के बाद प्रैक्टिस कहाँ से करें, कैसे करें, कितनी करें, वहाँ पर एस्पिरेंट्स काफ़ी परेशान होते हैं। तो एक काफ़ी मतलब हर बुक में आपको वन थाउजेंड से ज़्यादा एमसीक्यूज मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद देखो ये तो ठीक है, पी वाई क्यूज़ अवेलेबल है ट्वेंटी सेवनटीन से ट्वेंटी फोर, ये बेसिक चीज़ हो गई है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि नोट्स में काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स को परेशानी होती है कि भाई नोट्स कैसे बनाऊं, या मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर चैप्टर है तो उसमें की पॉइंट्स मैं कैसे you know form कर सकता हूं, तो इसलिए हमने यहाँ पे ऑलरेडी फॉर्म कर रखे हैं, जैसे कि माइंड मैप्स हो गए, हर चैप्टर में आपको mind map, infographics, charts, tables, ये सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। बाकी mains related mains P Y Qs यहाँ पे पोस्ट कर रखे हैं ताकि कोई भी अगर आप चैप्टर पढ़ते हो तो आपको पता रहे कि भाई इस पर्टिकुलर चैप्टर से मेंस के क्वेश्चंस कैसे फॉर्म हुए हैं, जो कि आपको काफ़ी मदद करेगा एग्जाम अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें हैं, बाकी थोड़ा आप रीड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिए थोड़ा सा अगर मैं और शॉर्ट में आपको समझाऊं, देखिए जो हमारी बुक्स हैं, एक तो आपको आंसर राइटिंग में बहुत मदद करेंगी, क्योंकि देखो आपको पता है जब हम आंसर राइटिंग करते हैं तो वहाँ पे हमको पॉइंट फॉर्मेट में आंसर लिखना होता है, मतलब सारा खेल पॉइंट्स का होता है, तो वहाँ पे आपको मदद मिलेगी पॉइंट्स की फॉर्मेशन में, ठीक है। शॉर्ट नोट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे बुक में ही, क्योंकि जो बुक है उसको बहुत ही एक you know concise वे में फॉर्म किया गया है, जिससे कि पढ़ने में आपको आसानी रहे, ठीक है। Static portion obviously is covered, no doubt, लेकिन रिवीजन पर्पज से काफ़ी सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, ठीक है। एनसीईआरटी कवरेज है, यानी कि एनसीईआरटी के जितने भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं तो वो आपको बुक में मिलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और लास्ट में कैसे परचेज कर सकते हैं, देखिए या तो आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं Shashank Sajwan डॉट कॉम, वहाँ पे आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगी, या फिर बहुत सिंपल है, आप Amazon पे जाइए, Amazon पे जाइए, ठीक है, Amazon डॉट इन, वहाँ पे आप सिर्फ Shashank Sajwan टाइप कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको बुक्स मिल जाएंगी। देखो आ, पूरा कॉम्बो भी अवेलेबल है और इंडिविजुअल बुक्स भी अवेलेबल है, जो आपकी प्रेफरेंस है आप उसे पिक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं मुद्दे पे, ठीक है। एक और चीज़ बता दूंगा कि भाई देखो आप में से जो 26 में अटेम्प्ट दे रहा है, ये बुक्स आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेंगी, क्योंकि देखिए पॉइंट ये नहीं है कि भाई हमने थाउजेंड पेजेस की या एट हंड्रेड पेजेस की बुक को नहीं बनाया है, है ना। अगर मैं चाहता तो शायद हज़ार पन्ने की या बारह सौ पन्ने की, आठ सौ पन्नों का मैं एक बहुत बल्कि बुक रेडी कर सकता था जिसमें आपको सारे पी वाई क्यूज़, सारे कंसेप्ट सब कुछ मिल जाए, ठीक है। लेकिन अगर वो किताब हम पढ़ ही नहीं पाएंगे, उस किताब को हम रिवाइज ही नहीं कर पाएंगे, तो उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। हमको सिलेबस कवर करना है स्मार्ट वे में, उसके बाद प्रैक्टिस करनी है, पी वाई क्यूज़ भी होने चाहिए और शॉर्ट नोट्स भी होने चाहिए, जिससे कि भाई एक एस्पिरेंट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि टाइम मेरे पास लिमिटेड है, but I need to cover the syllabus in a simple way, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आते हैं फेज़ वन, ठीक है।
देखिए फेज़ वन है हमारा, यह एट मंथ्स का, सितंबर से लेके अप्रैल। कंफ्यूज मत होइएगा, अभी है 2024, तो यानी कि 2024 सितंबर से लेके 2025 अप्रैल तक। स्टार्टिंग में मैं सिक्स मंथ्स दे रहा था, लेकिन देखिए मुझे पता है आप में से काफ़ी सारे एस्पिरेंट जो फाइनल ईयर में हैं, आप में से काफ़ी सारे एस्पिरेंट जो वर्किंग पर्सन है, तो एट मंथ्स मैंने दिए हैं, ठीक है। तो कईयों को ज़्यादा लग रहा होगा, कईयों को कम भी लग रहा होगा, लेकिन eight months more than sufficient है, ठीक है। देखो आपने बहुत सिंपल सी अप्रोच फॉलो करनी है, दो महीना एक सब्जेक्ट, जैसे कोई भी सब्जेक्ट आप स्टार्ट कर सकते हो, you can start with polity दो महीने, फिर दो महीने इकोनॉमिक्स, दो महीने ज्योग्राफी, हिस्ट्री, आपकी चॉइस है। कोई सब्जेक्ट जल्दी कवर हो जाता है तो आप दूसरे पे जंप कर सकते हो। देखो सिंपल सी बात यह है, ज़्यादा मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि दस बारह घंटे पढ़ने हैं, लिटरली बोल रहा हूँ सिक्स आवर्स के करीब मैं एक एवरेज टाइम मान रहा हूँ, ज़्यादा भी नहीं, सिक्स आवर्स। अगर कोई एस्पिरेंट चार पाँच घंटे एक जीएस के सब्जेक्ट को पढ़ता है तो थर्टी डेज में वो सब्जेक्ट को कवर कर सकता है अच्छे से, ठीक है, अगर वो रेगुलरली पढ़ता है तो यहाँ पे आपके पास टाइम थोड़ा सा ज़्यादा है। अब यहाँ पे इस फेज में देखो आपने जीएस पढ़ना है, ऑप्शनल पढ़ना है, करंट अफेयर्स बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है। करंट अफेयर्स के या तो आप एनालिसिस वीडियो देख सकते हो या फिर उसके शॉर्ट नोट्स रीड कर सकते हो न्यूज़पेपर के। मतलब करंट अफेयर्स यहाँ पे सिर्फ अवेयरनेस पर्पज से पढ़ना है। एक्चुअल में जो करंट अफेयर आपने पढ़ना है डिटेल में वो पढ़ना है 2025 मई से, ठीक है। अब यहाँ पे देखो टाइम कैसे मैनेज करना है, बहुत सिंपल है, ठीक है। देखो ये जो कोर सब्जेक्ट्स हैं ये आपने डेली पढ़ने हैं, ठीक है, डेली पढ़ना है मंडे टू सैटरडे, और संडे को आपने रिवीजन करना है। ऑप्शनल का मैं बहुत सिंपल सी बात बोलूंगा, कुछ नहीं, आपने two days that's it. Optional को वीकेंड में पढ़ना है, बाकी पाँच दिन पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपकी चॉइस है, किसी ने कोचिंग लगा रखी है, किसी को पढ़ना है, वो आपकी चॉइस है, बट दो दिन या दो तीन दिन हफ्ते में पढ़ो, मोर देन सफिशिएंट है। Because अगर दो दिन भी आप पढ़ते हो तो ऑप्शनल आप कम से कम थर्टी से फोर्टी परसेंट बड़े कंफर्टेबली, फिफ्टी भी हो सकता है डिपेंडिंग छोटा ऑप्शनल है, तो आप अप्रैल तक अपना forty fifty percent optional cover कर सकते हो। और देखो मैं एक चीज़ आपको बता दूं, अगर किसी ने जीएस और ऑप्शनल अच्छे से कवर कर दिया तो उसकी फिफ्टी परसेंट मजबूत हो जाएगी प्रिपरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ जीएस और ऑप्शनल। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ठीक है, इस फेज में आपने कोशिश करना है कि रिवीजन भी हो जाए। एग्जाम्पल, आपने पहले पॉलिटी पढ़ा, ठीक है, उसके बाद आप आए इकोनॉमिक्स पे, तो जब आप इकोनॉमिक्स पे आएंगे तो फिर यहाँ पे कोशिश करना है कि पॉलिटी का थोड़ा थोड़ा रिवीजन हो जाए एटलीस्ट। फिर उसके बाद जब आप मान लीजिए हिस्ट्री पे आएंगे, फिर आपने कोशिश करना है कि थोड़ा थोड़ा इकोनॉमिक्स और थोड़ा थोड़ा पॉलिटी रिवीजन हो जाए। ये चीज़ आपने हमेशा ध्यान में रखनी है कि रिवीजन आपका चलते रहने चाहिए। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है, वो है संडे को आपने सिर्फ दो चीज़ों को फॉलो करना है। एक, जो भी आपने हफ्ते भर में पढ़ा है उसका रिवीजन करना है और कुछ नहीं, और एक फुल लेंथ टेस्ट लगाना है जो भी सब्जेक्ट आपने पढ़ा है उसके जो भी चैप्टर्स पढ़े हैं, ठीक है। और यहाँ पे I think हमारी बुक काफ़ी मदद करेगी। मान लीजिए उसके आपने तीन चार चैप्टर पढ़े तो उसके पीछे ही क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, पी वाई क्यूज़ हैं, बेसिक्स हैं, एडवांस हैं, प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। वरना आप कोई भी पेपर ढूंढ के प्रैक्टिस कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बहुत सिंपल सा फेज है ये। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट फेज में। नेक्स्ट फेज है ये है फोर मंथ्स का, ठीक है। अब देखिए इस फेज में मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा जो हमारे रिमेनिंग मेंस के सब्जेक्ट्स हैं वो ऐड कर रखे हैं। आपके पास फोर मंथ्स हैं, बहुत सिंपल है। अप्रोच क्या होगी भाई, ठीक है, एक महीना आप एथिक्स को लोगे, एक महीना सोशल इश्यूज, ये जो जीएस पेपर वन है इसके रिमेनिंग सब्जेक्ट्स, एक महीना और एक महीना यहाँ पे। तो जीएस वन सोशल इश्यूज हो गया, art and culture, GS two governance and IR, GS three हो गया Indian security and DM disaster management, ठीक है। अब यहाँ पे आपने साथ में रिवीजन करना है कोर सब्जेक्ट्स का। अब कैसे रिवीजन करना है, देखो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, एथिक्स में आपको एक महीना लग सकता है, ठीक है। ये कंसिडर कर रहा हूं कि दिन में आप सिर्फ चार घंटे टाइम दोगे एथिक्स को, बड़े आराम से एक महीने में हो जाएगा। Social issues, art and culture, ये जो सब्जेक्ट्स हैं ना, अगर आपके पास क्वालिटी कंटेंट है, लिमिटेड क्वालिटी मटेरियल है, सात आठ दिन में आपके इंडिविजुअल बेसिस पे ये सारे सब्जेक्ट हो जाएंगे। आर्ट एंड कल्चर थोड़ा टाइम लेगा, गवर्नेंस पाँच छः दिन में हो जाएगा। सोशल इश्यूज, हिस्ट्री अगर अच्छे से पढ़ी है, थोड़ा सा करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो फॉर अवेयरनेस, बड़े आराम से हो जाएगा, तो उतनी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अब जो सोच रहे होंगे कि यार बड़े आराम से बोल रहे हो, पढ़ोगे, ध्यान से पढ़ोगे, रेगुलर बेसिस पे पढ़ोगे, आपको खुद रियलाइज होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपने क्या करना है कि भाई हमारे कोर सब्जेक्ट हैं, अब उनको भी रिवीजन करना है। अगर आप रिवीजन नहीं करोगे तो वो जो आपके आठ महीने की मेहनत थी वो हो जाएगी पूरी बर्बाद। Trust me, this is the truth. तो आपने क्या करना है, जैसे एथिक्स है, एथिक्स के टाइम पे आप कोई एक सब्जेक्ट उठा सकते हो जो आपको आसान लगता हो, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी में से जो आपको लगता है बहुत ईजी सब्जेक्ट है, उसको मैं रिवीजन करूंगा। कैसे करूंगा भाई, मैंने क्या कहा, छः घंटे के करीब आपने टाइम देना है, चार घंटे आपने एथिक्स को दिए, डेढ़ दो घंटा आप कोई एक सब्जेक्ट उठा सकते हो। मान लेते हैं आपने यहाँ पे उठा दिया ज्योग्राफी, ठीक है। उसके बाद अब आपने सेकंड मंथ पे आए, social issues, art and culture, आपने उठा दिया यहाँ पे हिस्ट्री। थोड़ा थोड़ा ही तो रिवाइज करना है, दिन का एक घंटा भी दोगे, महीने के तीस घंटे हो गए, तीस घंटे में यार आप बहुत ज़बरदस्त रिवीजन कर लोगे। बस एक ही यहाँ पे बात आती है, कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन। जो कंसिस्टेंट रहेगा, सेल्फ डिसिप्लिन रहेगा, उसको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अगेन गवर्नेंस आईआर के साथ आप उठा सकते हो पॉलिटी एंड इसके लिए उठा सकते हो इकोनॉमिक्स, that's it. तो चार महीने में ये भी हमारा प्लान डन। भूलना नहीं है, ऑप्शनल अभी भी आपका चल रहा है, सैटरडे संडे दो दिन करना है, बहुत ज़्यादा लोड नहीं लेना है, ठीक है। By the end of August आपका ऑप्शनल सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट हो चुका होगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर देखो, अब जो कि मई वाला मंथ आ गया ना, तो करंट अफेयर्स अब आप यहाँ पे आपकी स्टार्ट हो जाएगी। एंड मैं आपको थोड़ा सा करंट अफेयर्स के रिगार्डिंग बताऊंगा, लेकिन थोड़ा यहाँ पे भी बता देता हूँ कि मंथली मैगजीन उठाइए किसी भी ट्रस्टेड कोचिंग की, डेली बेसिस पे आप उसको एक घंटे का टाइम दे सकते हो। देखो एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, वो ये है, थोड़ा सा यहाँ पे बताता हूँ ना यार, देखो इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। चलो इसको मैं थोड़ा लास्ट में बताऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि एक बार मैं समझा देता हूँ उसके बाद में बताऊंगा, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर देना, और ये अगर नहीं हुई तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। पहले इस फेज़ के बारे में बात करते हैं।
अब आता है उसके बाद फेज़ थ्री। देखो फेज़ वन फेज़ टू में आपने कोर सब्जेक्ट्स, जीएस के रिमेनिंग सब्जेक्ट्स कवर कर दिए। फेज़ फोर में देखो अब हमारे जो दो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बचते हैं, एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक, इनको लेट इसलिए करना है because ये करंट ओरिएंटेड है, ठीक है, तो थोड़ा लेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो टू मंथ्स है, अब आप टाइम दे सकते हो। अब आप, ये आपकी चॉइस है, आपको एक महीना एनवायरनमेंट को देना है, एक महीना साइंस एंड टेक को देना है, बाकी टाइम रिवीजन ऑप्शनल कवर करना है, या फिर दो महीने एनवायरनमेंट को देने हैं, दो महीने science and tech, science and tech को देने हैं, तो वहाँ पे कम टाइम आपको देना पड़ेगा उसको कवर करने के लिए और साथ में रिविजन करना है, ठीक है। मैं क्या मानता हूँ, मेरे क्या मतलब फिलॉसफी है मेरी ये है, एनवायरनमेंट को दो टू मंथ्स, इसको दो टू मंथ्स। अब जो कि आप अगर एनवायरनमेंट को दो महीने दे रहे हो तो आप पे लोड नहीं है। डेली बेसिस पे अगर दो या तीन घंटे, दो ढाई घंटा भी अगर आप देते हो, एनवायरनमेंट बहुत स्मूथली आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शनल, अब यहाँ पे आपने पुश कर रहे हैं कि भाई ऑप्शनल अब कंप्लीट करना है, ठीक है। तो ऑप्शनल को अब आप डेली बेस पे, मतलब हफ्ते में अब आप ऑप्शनल यहाँ पे चार से पाँच दिन कर सकते हो कवर, ठीक है। अब ऐसे में ऑप्शनल आपका जल्दी कवर हो जाएगा और उसके बाद जो टाइम बचता है वो अपना लगाइए कोर सब्जेक्ट्स में, जो भी आपने पास्ट में सब्जेक्ट्स पढ़े हैं उनको रिवाइज करना है, तो यहाँ पे कंफर्टेबली ये चीज़ भी हो जाएगी, ठीक है। टाइम का अगर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे अगर आप आठ घंटे के करीब देते हैं, देखो जैसे आप आगे बढ़ेंगे प्रिपरेशन में टाइम आपका बढ़ना चाहिए। ये मत एक्सपेक्ट करना कि अभी मैं चार छः घंटे दे रहा हूँ तो बाद में भी चार छः घंटे दूंगा, क्योंकि यार जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आएगा तो बहुत सारी चीज़ें आपने पढ़ी होंगी, आपको रिवाइज़ करना है तो टाइम थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा। तो अगर आप डेली बेसिस पे टू आवर्स एनवायरनमेंट को देते हो, टू आवर्स ऑप्शनल को देते हो, फोर आवर्स, वन आवर आप करंट अफेयर्स को देते हो, रिमेनिंग टाइम जो दो तीन घंटे बचे वहाँ पे आप रिवीजन कर सकते हो। और प्रैक्टिस तो संडे संडे को, संडे संडे को एक टेस्ट लगाना है, हंड्रेड एम सी क्यूज़ का एक टेस्ट अगर आप लगाते हो तो सोचो आपके पास ट्वेंटी वन मंथ्स हैं, ट्वेंटी वन मंथ्स हैं यानी कि आपके पास लगभग लगभग एट्टी फोर वीक्स हैं, एट्टी फोर फुल लेंथ टेस्ट आप लगा चुके होंगे, बहुत बड़ी बात होती है। जनरली एक एस्पिरेंट पंद्रह बीस ही लगा पाता है, जो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं वो थर्टी फाइव फोर्टी लगा पाते हैं, ठीक है। तो आप तो दुगना कर रहे हो फिर भी। इसके बाद आते हैं जो हमारा फेज़ फोर होगा। देखो ये फेज़ फोर है, यानी कि ये बोनस टाइम है आपके लिए, जो अभी तक रेगुलर रहा तो उसके लिए ये जो दो महीने जैन फेब का ये बोनस है। क्यों? क्योंकि फेज़ थ्री तक आपका सिलेबस कवर हो चुका है, ऑप्शनल कवर हो चुका है, रिवीजन हो चुका है। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अगर अभी भी कोई आपका पेंडिंग कुछ छूट गया है आप उसको कवर कर सकते हो। यहाँ पे ऑप्शनल को एक बार रिवीजन जरूर करना, ये मैंडेटरी है, क्योंकि इसके बाद ऑप्शनल आप छोड़ दोगे, अगले पाँच महीने ऑप्शनल छोड़ दोगे, ठीक है। तो इसकी कोशिश करना कि एक रिवीजन हो जाए। बाकी तो देखो प्रैक्टिस करनी है यहाँ पे, यहाँ पे पी वाई क्यूज, ठीक है, आपके मॉक्स, रिवीजन और शॉर्ट नोट्स। थोड़े से शॉर्ट नोट्स आप बना सकते हो कि यार चलो ये पर्टिकुलर चैप्टर है, ये पर्टिकुलर टॉपिक है, <clears throat> ये सब्जेक्ट है, यहाँ पे थोड़ी दिक्कत परेशानी होती है तो मैं शॉर्ट नोट्स बना देता हूँ, ठीक है। और लास्ट में आता है आपका थ्री मंथ्स, यहाँ पे थ्री मंथ्स हैं, मार्च अप्रैल में, इन थ्री मंथ्स में आपने सिर्फ प्री ओरिएंटेड प्रिपरेशन करनी है, मेंस की चीज़ें साइड रख देनी है, ठीक है। यहाँ पे आपने करना है रिवीजन और यहाँ पे करना है आपने प्रैक्टिस। अब इन तीन महीनों को कैसे मैनेज करना है, don't worry, वहाँ पे वीडियो आ जाएगा लास्ट में कि थ्री मंथ्स में भी आपने जीएस जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं प्रीलिम्स वाले, तो उसको तीन बार रिवाइज करना है। किस तरीके से करना है तो वहाँ पे वीडियो आएगा, don't worry about it, तो वो मैं और डिटेल में आपको समझा दूंगा, ठीक है। अब देखो जो इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता रहा था, मैं वो ये बता रहा था, देखो यार हमने अलग अलग फेजेस डिवाइड किए, ठीक है ना। हमारे पास है पांच फेज़, वन टू थ्री फोर फाइव। एक चीज़ आप समझ लीजिए कि जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे आपका जो स्टडी टाइम है वो बढ़ना चाहिए। बस ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है। क्यों बढ़ना चाहिए, अब आप खुद इसमें यहाँ पे थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाइए। जब आप फेज़ वन में थे आपके पास दो चार चीज़ें थी पढ़ने को, ठीक है। अब आप जब फेज़ टू में आए तो ये चीज़ें तो हैं ही हैं रिवाइज़ करने को, लेकिन साथ में एक्स्ट्रा भी चीज़ें ऐड हो गई, जैसे कि जीएस मेंस के सब्जेक्ट्स। फिर जब फेज़ थ्री में आएंगे तो आपको पता है भाई अब ऑप्शनल भी मैंने कंप्लीट कर लिया, कोर्स सब्जेक्ट्स भी कर लिए, नए सब्जेक्ट्स भी पढ़ रहा हूँ, मेंस के भी सब्जेक्ट्स हैं। सारी चीज़ें एक साथ रिवाइज नहीं करनी है, बट चीज़ें आपके पास बहुत सारी हैं, तो यहाँ पर आपका टाइम बढ़ना चाहिए। और अगर मैं आपको सजेस्ट करूँ अपने तरफ से, देखो फेज़ वन टू और थ्री में अगर कोई सिक्स आवर्स के करीब भी पढ़ाई करता है ना, तो वो अच्छे से अपने टारगेट्स को पूरे कर सकता है। लेकिन फेज़ फोर में आते आते कहीं ना कहीं आपकी प्रिपरेशन एट आवर्स के करीब हो जानी चाहिए। और जब फेज़ फाइव में आप आएंगे, यार देखो आखिरी के तीन महीने हैं, दस घंटे बारह घंटे, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, आप किसी से भी सुन लीजिए जिन्होंने एग्ज़ाम निकाला है, तो उनका ये बहुत ही एक कॉमन टाइम रहा है। हो सकता है कि आपका जो काम है आठ घंटे में भी हो जाए। टाइम का यहाँ पे मतलब ये होता है कि इतनी सारी चीज़ें हमने पढ़ी हैं, इतनी सारी चीज़ों को रिवाइज़ करना है, गो थ्रू करना है, obviously it will take time, simple, ठीक है। तो आप टारगेट बेस पे भी कर सकते हो, बट थोड़ा सा इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद देखो थोड़ा सा इसके बारे में मैं डिस्कस कर लूँ। देखिए करंट अफेयर्स का मैंने आपको बता दिया है कि मेजर जो आपने फोकस करना है वो करना है, मैं फिर भी अप्रैल मई कहता हूँ, मैं मई ही मान लेता हूँ, मई ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव से आपने मंथली मैगजीन पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। मई तक आप एनालिसिस वीडियो देखो, न्यूज़पेपर नोट्स रीड करो, नोट्स नहीं बनाने हैं, नोट मेकिंग मत करने लग जाना करंट अफेयर्स की, जो कह सकते हो जो आर्टिकल्स हैं, ठीक है ना, उनको इकट्ठे मत करना, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग, सिर्फ अवेयरनेस पर्पज़ से पढ़ लो कि भाई ठीक है ये किस तरीके के करंट अफेयर्स आ रहे हैं, क्या चल रहा है दिन दुनिया में, हमारे सिलेबस रिलेटेड कौन कौन सी न्यूज़ आ रही है, that's it, ठीक है। आ, उसके बाद सी सेट का देखो, सी सेट का एक तो देखो आप जो फेज़ फोर है फेज़ फोर में आप टारगेट कर सकते हो और या फिर आप फेज़ थ्री में, जो मैंने पीछे मेंशन किए हैं। सी सी सेट का देखो बहुत सिंपल है, मैंने एक डिटेल में वीडियो बना रखा है सी सेट का, उसमें मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा है कि भाई किस तरीके से कितने कितने डिस्ट्रीब्यूशन है क्वेश्चंस की पर आ, ये सेक्शन, जैसे सी सेट में क्वांट रीजनिंग और इंग्लिश है, क्या कट ऑफ होनी, मतलब क्या कट ऑफ सॉरी क्या क्वालिफाइंग मार्क्स रहते हैं, ठीक है ना। तो थोड़ा सा वो जो स्ट्रैटेजी है, ये सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में डिस्कस किया, तो एक बार वो वीडियो देख लीजिएगा। सी सेट को कैसे प्रिपेयर करना है, क्या इसके रिसोर्सेज होने चाहिए, वो सारे उस वीडियो में मैंने डिस्कस किए हैं। आप मेरे I think एक बार सर्च कर लेना Shashank Sajwan C SAT video, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो उससे आपका I think हो जाएगा। यहाँ पे समझाऊंगा तो वीडियो थोड़ा लेंदी हो जाएगा। देखिए आंसर राइटिंग और प्रैक्टिस, मैंने बहुत सिंपल सी एक बात बोली है यार, यहाँ पे ना बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं, आंसर राइटिंग कब से करूँ, प्रैक्टिस कब करूँ, कैसे करूँ, कितना करूँ। बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन बता रहा हूँ, सिर्फ इस पे स्टिक कर लो, आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। कुछ नहीं करना है, हफ्ते हफ्ते में आपने सिर्फ इतना करना है, ठीक है ना। संडे संडे को हंड्रेड एम सी क्यूज़, जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो उसका जो भी कंटेंट आप पढ़ रहे हो उससे प्रैक्टिस कर, मतलब हंड्रेड एम सी क्यूज़ का आपने फुल लेंथ टेस्ट लगाना है और पाँच क्वेश्चंस फॉर आंसर राइटिंग, ठीक है। बस जो भी आपने पढ़ा है, जो सब्जेक्ट आपने पढ़ा उस पर आंसर राइटिंग आपने करनी है। आंसर राइटिंग पे बहुत ज़बरदस्त वीडियो आएगा, I think इसके दो तीन वीडियो बाद में एक आंसर राइटिंग पे वीडियो लाऊंगा, उस वीडियो से आपकी जो प्रॉब्लम है, डाउट्स हैं, वो क्लियर हो जाएंगे। तो आंसर राइटिंग के रिलेटेड पे आप ज़्यादा चिंता मत करिए, बस ये आपका टारगेट होना चाहिए। बहुत ज़्यादा डेली नहीं करने की ज़रूरत है यार, ठीक है। अब आप खुद सोचो ना कि डेली क्या क्या करोगे आप, हैं। डेली आप जी एस भी पढ़ोगे, करंट अफेयर्स भी पढ़ोगे, ऑप्शनल भी पढ़ोगे, पी वाई क्यू भी करोगे, टेस्ट भी लगाओगे, आंसर राइटिंग भी लगाओगे, रिवीजन भी करोगे, फिर पास्ट का रिवीजन भी करोगे। नहीं हो पाता ये सब पूरा, ये कहने की बात है, है ना। ऐसा शेड्यूल में बनाना कि आठ घंटे पढ़ रहा हूँ मैं, दो घंटा ये पढ़ रहा हूँ, एक घंटा ये पढ़ रहा हूँ, एक घंटा ऑप्शनल, पंद्रह मिनट ये आंसर राइटिंग, ये नहीं वर्क करेगी, ठीक है ना। आपने वो चीज़ें ऐड करनी है जो सस्टेनेबल है, जो मैं लंबे समय के लिए रेगुलर बेसिस पे फॉलो कर सकता हूँ, सिर्फ वो चीज़ें ऐड करिए, ठीक है ना। तो ये चीज़ बहुत बढ़िया है। संडे को अलग रख दो, ठीक है। संडे को कुछ भी नया नहीं पढ़ना है, बस सिंपल सा रूल है, इसको हमेशा याद रखना, ये चीज़ बहुत मदद करेगी जो लोग यहाँ तक पहुँचे होंगे, है ना। संडे को कुछ नहीं, जो भी मैंने हफ्ते में पढ़ा है मैं उसका रिवीजन करूँगा, बस मैं कुछ नया कंटेंट नहीं पढ़ूंगा। दूसरी बात यह है कि हंड्रेड एम सी क्यूज़ का मैं टेस्ट लगाऊंगा, ठीक है, फॉर प्रीलिम्स, और फाइव क्वेश्चन पे आंसर राइटिंग करूंगा फॉर मेंस, बस इससे ज़्यादा मैं संडे को करूंगा ही नहीं कुछ, ठीक है।
बस इतना सा आपका होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो आई होप काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो जिन्होंने लास्ट तक देखा है तो एक हार्ट ज़रूर दीजिएगा। लास्ट तक बहुत कम लोग पहुंच पाते हैं क्योंकि बहुत लोगों पे पेशेंस नहीं होता है, है ना। अगर किसी ने सिर्फ पीपीटी देखी होंगी तो उनके नई चीज़ें समझ में आएंगी, है ना। क्योंकि देखो दो साल है लगभग, मतलब 21 Months हैं। 21 Months को मैं सच बता रहा हूँ, जो मैंने यहाँ पे प्लान शेयर किया इसका कोई अगर 75% भी फॉलो कर लेगा तो उसको सिर्फ एक दो महीने में ही चेंज नज़र आएगा। और ये जो संडे वाली बात मैंने बताई है, इसको कोई दो तीन हफ्ते भी फॉलो कर ले उसको फील होगा, क्योंकि रियलिटी है कि 90% नहीं करते हैं। तो अगर आप ये चीज़ करते हो तो आप तो वैसे ही टॉप टेन में आ जाओगे, मतलब टॉप टेन परसेंट में आ जाओगे। तो I hope everything is clear. और कोई डाउट होगा तो बेशक आप पूछिएगा। ऐसे एक चीज़ मिस हो गई थी तो वो भी ऐसे का है कि हफ्ते में एक दिन, मतलब सॉरी हफ्ते में एक ऐसे का टारगेट रखो, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है। हर चीज़ लिमिट में करिए। हालांकि आंसर राइटिंग वाली वीडियो आएगी तो वहाँ पे मैं एसे का, ये मेंस का सब बता दूंगा अच्छे से, तो थिंग्स will be clear, ठीक है। तो I hope चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, वीडियो पसंद आया होगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसे लगा। And thank you so much जिन्होंने लास्ट तक देखा है। इसके बाद एन सी ई आर टी पे एक इंपॉर्टेंट वीडियो आएगा और उसके बाद आंसर राइटिंग पे एक वीडियो आएगा। So thank you so much and see you.